सभी को नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल jj classes mewad में। आज हम हल कर रहे हैं प्रवाह कार्यपुस्तिका हिन्दी कक्षा 6 7 का कार्यपत्रक 14, जो कि पेज नंबर 21 पर है। चैनल पर नए हैं तो लाल बटन दबाएं और सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाला वीडियो आपको मिलता रहे। दक्षता, शब्द समूह में शब्दों के अर्थ को समझ पाना। पहला, शब्द समूह के लिए एक शब्द लिखिए, जैसे गेंदा, सूरजमुखी, गुलाब, कमल। तो इन इनके लिए एक शब्द होगा फूल। ये सब ये फूल की कैटेगरी के हैं। इसी प्रकार आगे देखें के सेब, संतरा, लीची और अमरूद, ये सभी फल हैं, तो इनके लिए एक शब्द होगा फल, यहाँ फल लिख दें। ख, टमाटर, मटर, गोभी, करेला, ये सब सब्जियां हैं, तो यहाँ लिखें सब्जी। मैना, कोयल, चिड़िया, तोता, ये सब पक्षी हैं, तो यहाँ लिखें खाली बॉक्स में पक्षी। भालू, हिरण, बंदर, शेर, ये सभी पशु है, तो यहाँ लिख दें पशु। प्रश्न नंबर 2, जो शब्द समूह से अलग हो उस पर गोला लगाइए, जैसे सर्दी, गर्मी, बरसात और बादल। जैसे ये तीनों सेम है और बादल अलग है तो इस पर गोला लग गया और यहाँ लिखना है बादल। के तालाब, धूप, नदी और झरना, तो धूप अलग है तो यहाँ कोष्टक में लिखे धूप और यहाँ गोला लगा दें। खे मछली, हाथी, खरगोश, चीता, इसमें मछली अलग है, मछली पे गोला लगाएं और कोष्टक में यहाँ लिखें मछली। ग चिड़िया, मच्छर, कोयल और तोता, तो इसमें मच्छर अलग हुआ, मच्छर पे गोला लगाएं और कोष्टक में लिखें मच्छर। प्रश्न नंबर 3 देखें, नीचे दी गई पंक्तियों में एक शब्द अन्य शब्दों से अलग है, उन्हें बॉक्स में लिखिए। इसमें देखिए क चम्मच, कटोरी, थाली, टेबल और तवा, इसमें टेबल अलग दिख रहा है अपने को, बाकी सब रसोई के सामान है तो टेबल लिख दें। ख चिड़िया, पेड़, पत्ते, कली और जड़, इसमें चिड़िया अलग दिख रही हैं, बाकी सब पेड़ के भाग हैं, तो यहाँ लिखे चिड़िया। ग स्कूल, पेन, पेंसिल, कलम, किताब, तो इसमें स्कूल शब्द अलग है, तो यहाँ कोष्टक में लिखे स्कूल। ग पाजामा, कुर्ता, चद्दर, साड़ी और शर्ट, इसमें चद्दर अलग है, चद्दर यहाँ कोष्टक में लिख दें। प्रश्न नंबर चार, दिए गए चित्रों में से चेहरे के हाव भाव को पहचान कर उनके नीचे लिखिए। देखिए, ऐसे चित्र मोबाइल में भी आते हैं अपने। ऐसे चित्र का मतलब है खुशी, ऐसे चित्र का मतलब है उदासी, ऐसे चित्र का मतलब है विस्मय, मतलब अचंभा हो रहा है, और इस चित्र का मतलब है गुस्सा, यहाँ लिख दे गुस्सा। आपको स्क्रीन पे एक प्लेलिस्ट का चित्र दिख रहा होगा, उसको क्लिक करें, उस पर उंगली लगाएं और सभी कार्यपत्रकों के हल उसमें दे रखे हैं, वहाँ से आप सभी कार्यपत्रक देख सकते हैं। Thank you.